हेलो एवरीबॉडी, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है हमारे टेक्निकल अभी यूट्यूब चैनल में और टेक्निकल अभी यूट्यूब फैमिली में। अगर हमारी फैमिली का हिस्सा अभी तक नहीं बने हैं तो जाना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, लिंक मिलेगा, जाना है लिंक पे और अभी फैमिली का हिस्सा बन जाना है टेलीग्राम पे, क्योंकि अगर वहाँ पे नहीं है तो बहुत कुछ मिस कर रहे हैं। और आज से यानी कि कल से मैं ऑलरेडी स्टार्ट कर चुका हूँ लाइव ट्रेडिंग आप लोगों की और मेरी, एक साथ हम ट्रेड करेंगे और विन करेंगे। तो फ्रेंड्स, आ, आज हम बात करने वाले हैं Meta Trader 4 एप्लीकेशन के बारे में। तो बहुत सारी रिक्वेस्ट आप लोगों की आई है और आपको पता है आप लोगों की रिक्वेस्ट पे ही मेरी वीडियोस आती हैं। और तो Meta Trader 4 के बारे में आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी, तो कुछ दिनों से मैं वीडियोस नहीं बना पा रहा था इस एप्लीकेशन पे, थोड़ा सा बिजी चल रहा था। और आज जो है डेफिनेटली इस वीडियो पे हम एप्लीकेशन पे, आ, इस एप्लीकेशन पे वीडियो बनाने वाले हैं। तो एप्लीकेशन का नाम है Meta Trader 4 और इस तरीके का लोगो है, आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। अगर आप प्ले स्टोर पर सर्च करेंगे तो डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आज हम इसकी पूरी वर्किंग डिस्कस करने वाले हैं, किस तरीके से वर्क करता है। बहुत अच्छा ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर है, पहले ही बता देता हूँ कैपिटल और बोल्ड लेटर में कि बहुत ही अच्छा ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर है, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है अगर आप ट्रेडिंग में हैं और आप इस सॉफ्टवेयर के बारे में नहीं जानते हैं तो वीडियो को पूरा देखना। सीरियसली गाइज, अगर मज़ा नहीं आया वीडियो देख के तो डेफिनेटली डिसलाइक कर देना। वीडियो देख के अगर मज़ा आया, थोड़ी सी भी काम की इन्फॉर्मेशन लगी, क्योंकि अगर ट्रेडिंग में ध्यान देते हैं, ट्रेडिंग में नॉलेज रखते हैं, तो ये जानकारी आपको होनी चाहिए कि Meta Trader 4 एप्लीकेशन किस तरीके से यूज़ की जाती है और किस तरीके से आ, इसको से आप बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं। यहाँ पे आपका रिस्क जो है बहुत ही कम होता है और प्रॉफिट बहुत ज़्यादा। तो एप्लीकेशन का सिंबल आपको दिखा दिया है, आपको इस तरीके का मिलेगा। इस एप्लीकेशन को अगर आप ओपन करते हैं तो इस तरीके का इंटरफेस आपको मिलेगा। यहाँ पे इंटरफेस में सबसे पहले ये आप देख पा रहे होंगे ये करेंसीज हैं, ठीक है, जो आप हर एक सॉफ्टवेयर में, अगर वो ओलिम्प ट्रेड हो, आयरन ट्रेड हो, किसी का प्रमोशन मैं नहीं करूँगा, लेकिन सारी एप्लीकेशंस हैं जो कि आपको ट्रेडिंग प्रोवाइड करती हैं। तो उन सब में आप ये जो करेंसीज हैं देख पा रहे होंगे। यहाँ पे करेंसीज का आपने देख लिया। अब यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दो रेटिंग मतलब रेट्स चल रहे हैं। तो यहाँ पे ये रेट्स हैं, आप किस तरीके से फ्रीक्वेंटली चेंज हो रहे हैं अगर आप चेक करेंगे, फ्रीक्वेंटली किस तरीके से, लाइक हर एक सेकंड के बाद यहाँ पे रेड हो रहा है, कभी ब्लू हो रहा है, रेड हो रहा है, ब्लू हो रहा है, चेंजेस हो रहे हैं। तो ये जो है, ये, ये जो है, ये जो रेट है ये आपके हैं किसके लिए, बाय सिग्नल्स के लिए, ठीक है। अगर आप बाय करेंगे तो इस रेट के साथ करेंगे, अगर सेल करेंगे तो इस रेट के साथ करेंगे, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखना। अब एक चीज़ और बता देता हूँ, यहाँ पे देखेंगे आप तो यहाँ पे यूरो यूएसडी के नीचे एक, एक चीज़ लिखी है जिसका नाम लिखा है स्प्रेड। स्प्रेड का जो 19 लिखा है अभी स्प्रेड, तो स्प्रेड बेसिकली क्या होता है, स्प्रेड होता है लो और हाई के बीच का डिफरेंस। मतलब बेसिकली जो हमारे आ, जो जिनकी एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे यह स्प्रेड का मतलब बेसिकली हो गया ब्रोकेज, यानी जो ब्रोकर है उनका कमीशन है ये स्प्रेड। यानी अगर आप यहाँ पे इस पे ट्रेड करते हैं तो ट्वेंटी डॉलर्स, अभी देखिए ट्वेंटी डॉलर्स है, नाइनटीन ट्वेंटी के आसपास ये रह रहा है। तो एवरेज यहाँ पे ट्वेंटी डॉलर्स आपको पे करने पड़ेंगे पहले, ट्रेड करने से पहले आपको पे करने पड़ेंगे इस एप्लीकेशन को। यानी जैसे ही आप ट्रेड करोगे आप ऑलरेडी माइनस में होगे उस टाइम पे, माइनस ट्वेंटी के साथ आप ट्रेड को स्टार्ट करोगे। समझने की थोड़ी सी कोशिश करना, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है इसलिए मैं ज़्यादा टाइम दे रहा हूँ इस एप्लीकेशन को समझाने में। तो स्ट्रक्चर समझने की कोशिश करना, जैसे ही आप यहाँ पे ट्रेड करोगे इस एप्लीकेशन पे इस पर्टिकुलर करेंसी के लिए, तो आप माइनस नाइनटीन से स्टार्ट करोगे ट्रेड। आपकी ट्रेड ओपन होगी माइनस नाइनटीन पे और क्लोज कब होगी वो आप पे डिपेंड करेगा, आप अपनी मर्जी से उसे क्लोज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये इतनी चीज़ अगर आपको समझ आ गई है तो अभी मैंने यहाँ पे डेमो अकाउंट खोला हुआ है, जैसा कि आप ऊपर चेक कर पा रहे हैं, ये अकाउंट जो है डेमो अकाउंट है और आप चाहें तो यहाँ पे लाइव अकाउंट भी जा सकते हैं, लाइव अकाउंट में भी, ठीक है। कुछ ऑप्शंस देख पा रहे हैं, chart, trade, history, mail box और न्यूज़, ये पांच ऑप्शन आपको मिलेंगे और इन पांचों ऑप्शन के मतलब मैं आपको समझाऊंगा। सेटिंग्स का मतलब, मैसेज का मतलब अगर आपको यहाँ से कनेक्ट होना है इनके हेल्पलाइन सेंटर से तो इसका यूज़ आप करेंगे। इकोनॉमिक कैलेंडर का मतलब कुछ खास है नहीं, आपके काम की यहाँ पे चीज़ है नहीं। अब नीचे देखेंगे तो यहाँ पे कितने ऑप्शन नीचे दिख रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः ऑप्शन आपको नीचे दिखेंगे। छः में से सबसे पहला जो ऑप्शन है इसका मतलब है यहाँ पे करेंसीज आपको दिखेंगे, जिस करेंसीज पे आपको बिड करना है। दूसरा ऑप्शन है, दूसरे ऑप्शन में अगर आपने कोई चार्ट आपको दिखेगा जो करेंसी का है ऑलरेडी, जो करेंसी आपने सेट की हुई है। तीसरे ऑप्शन में आपने जो बिड की है वो लाइव आपको देख पाएंगे और चौथे में आप देख पाएंगे हिस्ट्री कि प्रीवियसली आपने क्या बिड की है, क्या विनिंग है आपकी। चौथे में कोई न्यूज़ होगी तो वो आपको मिलेगी और पांचवें ऑप्शन में अगर आपको सपोर्ट पे जाना है तो इसको आप यूज़ करेंगे। अब मैं जाता हूँ, चलिए ट्रेड करते हैं, थोड़ा सा आपको समझा देता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हैं। लाइव अकाउंट भी बना सकते हैं यहाँ पे आप, तो बहुत अच्छा रहेगा। लाइव अकाउंट बनाएंगे तो किसी भी किसी भी करेंसी पे आपको क्लिक करना है। सपोज कीजिए मैं ये जो पहली करेंसी है यूरो यूएसडी, तो मैं यूरो यूएस डॉलर इस पे मैं क्लिक करता हूँ। तो जब मैंने इस पे क्लिक किया तो यहाँ पे चार ऑप्शंस मेरे सामने खुल के आ रहे हैं, new order, open chart, symbol property और एडवांस व्यू मोड। तो ओपन चार्ट से क्या होगा, इसका जो चार्ट है करेंसी का वो ओपन हो जाएगा। तो फिलहाल मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है। न्यू ऑर्डर की मुझे ज़रूरत है क्योंकि मुझे ऑर्डर अभी देना है सेल के लिए या फिर बाय के लिए, तो मतलब मुझे जो है ट्रेड करनी है सेल के या बाय के लिए। तो तीसरा जो ऑप्शन है सिंबॉलिक प्रॉपर्टी, मुझे ज़रूरत नहीं है इसकी। एडवांस व्यू मोड की भी मुझे अभी ज़रूरत नहीं है। तो मैं क्लिक करूंगा न्यू ऑर्डर पे और जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस खोल के आएगा। अब इस इंटरफेस में कुछ चीज़ें हैं समझाने के लिए, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक ऑप्शन है इंस्टेंट एग्जीक्यूशन का, यहाँ पे 1.00 सेलेक्टेड है, ये आप देख पा रहे हैं। ये जो वैल्यू है ये है बाय की और ये जो वैल्यू है ये आपको मिलेगी सेल की, ठीक है, ये प्राइस है, ठीक है। तो अब बाकी आपको दिखाता हूँ कि चीज़ें क्या काम की है आपके। तो ये चीज़ आपके काम की नहीं है, ये डिवीजन भी आपके काम की नहीं है, ये भी पड़ा रहने दो। नीचे आप देख पा रहे हैं एक बाय लिखा है, सेल लिखा है। अगर आपको लगता है कि मार्केट अप जाएगा तो आपको क्लिक करना है बाय पे, अगर आपको लगता है मार्केट डाउन जाएगा तो आपको क्लिक करना है सेल पे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है नॉर्मल एप्लीकेशंस में, ट्रेडिंग एप्लीकेशंस में हम जब ट्रेड करते हैं तो हम सेम सिनेरियो जो है यूज़ करते हैं, लेकिन ये एप्लीकेशन बाकी सारी एप्लीकेशन से डिफरेंट कैसे है वो आपको बता देता हूँ। इस एप्लीकेशन में जब मार्केट वॉल्यूम, जो आपको बताऊंगा, मार्केट वॉल्यूम का स्टैंडर्ड आप सेट कर सकते हो, आप स्टैंडर्ड वॉल्यूम वैल्यू उसकी सेट कर सकते हो। कैसे बताऊंगा, आप अपने हिसाब से ट्रेड को क्लोज कर सकते हो, आप जब चाहो पार्शियली क्लोज कर सकते हो, टोटली क्लोज कर सकते हो। ये बहुत ही मेजर डिफरेंस है आपके विनिंग्स में और ये एप्लीकेशन के बीच में। तो वीडियो पूरी देखना। और अभी तक एक बात बता देता हूँ, लाइक नहीं किया है फ्रेंड्स तो डेफिनेटली बोलना अच्छा नहीं लगता है बार बार, लाइक नहीं किया है तो डेफिनेटली आप अभी कर दो और कमेंट वीडियो के देखने के बाद कर देना, क्योंकि आपको बता दिया है पसंद आएगी वीडियो आपके तभी लाइक करना, लेकिन नहीं आई तो आप मत करना। लेकिन इतनी बात है फ्रेंड्स, ज़रूर अगर आपको पसंद आती है तो ज़रूर लाइक करना, इग्नोर मत करना। आपके एक लाइक से बहुत बहुत मोटिवेशन इंक्रीज़ होता है मेरा, और आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस मैं फ्यूचर में लेके आ सकता हूँ। तो आ, अब जो चीज़ छूट गई थी उसकी बात करते हैं। इंस्टेंट एग्जीक्यूशन क्या है। इंस्टेंट एग्जीक्यूशन पे जब मैंने क्लिक किया, यहाँ पे मेरे पास ऑप्शंस खुल के आते हैं, buy limit, set limit, buy stop, sell stop. तो फ्रेंड्स आपको बता देता हूँ कि इंस्टेंट एग्जीक्यूशन का यूज़ करते हैं अगर हमें ट्रेड करनी होती है रियल टाइम मार्केट पे। आपको पता है कि मार्केट का फ़िलहाल क्या रेट चल रहा है, फ़िलहाल क्या सिनेरियोज़ है मार्केट में, अप है या डाउन है, ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद हम इंस्टेंट एग्जीक्यूशन में सेल जो करते हैं, बिड करते हैं। इंस्टेंट एग्जीक्यूशन में लिमिट हमें सेट करनी होती है पहले ही बाय की और सेल की। तो ये चीज़ें हैं, ठीक है। आपको इसकी ज़रूरत फ़िलहाल नहीं पड़ने वाली है और ना ही मैं रिकमेंड करूँगा। अब ये जो चीज़ है इंपॉर्टेंट चीज़ है, यानी 1.0 क्या है। 1.0 का मतलब होता है, यहाँ पे ध्यान से सुनना, यहाँ से चीज़ें चेंज होगी, टर्निंग पॉइंट है ये। तो 1.0 यहाँ पे ऑलरेडी सेलेक्टेड है। 1.0 स्टैंडर्ड वॉल्यूम की वैल्यू होती है, स्टैंडर्ड जो वॉल्यूम होता है हमारे जो करेंसीज का, उसकी वैल्यू होती है। तो अगर मैं स्टैंडर्ड इसे सेट करता हूँ तो मुझे यहाँ पे सेट करना होगा 1.00। अगर मैं मुझे यहाँ पे पार्शियली अपनी जो ट्रेड है उसको क्लोज़ करनी है या पार्शियली उसको चालू रखना है, यानी कि जब मैं चाहूँ मेरी ट्रेड को क्लोज़ करूँगा तो पूरी तरीके से वो क्लोज़ नहीं होगी, पार्शियली क्लोज़ होगी। तो उस सिनेरियो में मुझे यहाँ पे इसको एडिट करके 0.5 और 0.05 पे जाना है, ठीक है। तो फिलहाल मैं एक पे ही जाऊंगा क्योंकि मुझे मेरा जो ट्रेड है टोटली क्लोज़ करने में मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ। तो अब देखिए सिनेरियो कुछ नीचे की तरफ जा रहा है और आपको पता है हमारा चैनल हमेशा उल्टी चीज़ें करता है, तो मैं इस पे बाय पे क्लिक करूँगा। सिनेरियो डाउन है लेकिन मैं करूँगा अप पे, तो बाय पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा ऑर्डर इज़ ओपन, तो ऑर्डर जो है ओपन हो गया है। और देखिए जैसे ही मैंने ऑर्डर को ओपन किया माइनस बीस में मेरा चला गया। क्यों गया माइनस बीस में? क्यों? क्योंकि यहाँ पे ब्रोकेज जो है, ब्रोकेज चार्जेस मैंने आपको बता दिए थे स्टार्टिंग में, वो थे ट्वेंटी। ब्रोकेज चार्जेस ट्वेंटी थे, तो आपकी जो बिड है वो स्टार्ट होगी माइनस ट्वेंटी से। यहाँ पे देख पा रहे हैं टोटल बैलेंस, ये आप देख पा रहे हैं इक्विडिटी मतलब कितना बचा है या रिमेनिंग या मार्जिनल डिफरेंस जो है कितना है, और ये फ्री मार्जिन आप यहाँ पे चेक कर पाएंगे। और बाकी ये जो दो ट्रेड अगर आप देख पा रहे हैं तो एक मैंने पहले की हुई थी और दूसरी मैंने अभी की है, ठीक है। दो ट्रेड यहाँ पे मैंने ओपन की है, दोनों में अभी फ़िलहाल माइनस पे चल रहा हूँ। लेकिन यहाँ पे अब अच्छी बात क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, जो हुक्म का इक्का मैं कहूँगा, ताश के जो आ, पत्ते होते हैं वहाँ पे हुक्म का इक्का अभी तक जो मेन पत्ता है वो हमने नहीं खोला है। तो यहाँ पे दो ट्रेड देख पा रहे हैं, किसी भी ट्रेड पे मैं करके रखूँगा लॉन्ग टैब। दो सेकंड के बाद एक विंडो खुलती है और उसमें आपको दिखता है पहला ही ऑप्शन क्लोज ऑर्डर का, दूसरा न्यू ऑर्डर का, तीसरा मॉडिफाई ऑर्डर का और चौथा चार्ट का। तो यहाँ पे अगर मैं क्लिक करता हूँ क्लोज ऑर्डर पे तो यहीं पे ये बिड हो जाएगी क्लोज, और आपका अगर प्रॉफिट होगा तो डेफिनेटली आप प्रॉफिट में जाओगे, लॉस होगा तो लॉस में जाओगे। न्यू ऑर्डर पे क्लिक करोगे तो एक और ऑर्डर क्रिएट कर सकते हो सेम इसी में, और मॉडिफाई ऑर्डर पे जाओगे तो आपको बता देता हूँ, आप सेल बाय जो आपने सेट किया है वो आप मॉडिफाई नहीं कर पाओगे, लेकिन आप स्टैंडर्ड वैल्यू जो मार्केट की आपने सेट की है, यानी वॉल्यूम की स्टैंडर्ड वैल्यू जो आपने सेट की है, जिसके बाद आपका जो बेट है या बिड है वो आप जिस तरीके से एग्जीक्यूट कर रहे हो उसे, मतलब आप अगर पार्शियली एग्जीक्यूट करना चाहते हो तो वहाँ पे स्टैंडर्ड वैल्यू 1.0 की जगह आप 0.5 भी डाल सकते हो। तो ये आप कर सकते हो मॉडिफाई ऑर्डर में। चार्ट में जाके आप चार्ट चेक कर सकते हो इसका क्या चार्ट चल रहा है। लेकिन अगर आपको क्लोज़ करनी है, आप जब चाहें इसे क्लोज़ कर सकते हो। जैसे ही यहाँ पे आपको ग्रीन मिले, जैसे ही आपको यहाँ पे ब्लू मिलेगा, उसी टाइम पे आप इसे क्लोज़ कर सकते हो, ठीक है। उसी टाइम पे क्लोज़ करके डेफिनेटली आप यहाँ से विन ले सकते हो, और जितनी भी अमाउंट यहाँ पे आपको ब्लू में मिलेगी वो अमाउंट आपकी विनिंग में ऐड हो जाएगी। तो और यहाँ पे सबसे ऊपर ही ऊपर बैलेंस में आप चेक कर पाएंगे और उसके बाद आप इसे जो है विड्रॉ ले पाएंगे। तो बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है, आप जब अपनी मर्जी से चाहें यहाँ पे क्लोज़ कर सकते हैं, और ये फीचर आपको हर एक एप्लीकेशन में नहीं मिलेगा। तो अब बात आती है सिग्नल सॉफ्टवेयर की कि कौन सा सिग्नल सॉफ्टवेयर इसके लिए परफेक्ट रहेगा। तो फ्रेंड्स उसके लिए अभी वर्क चल रहा है। डेफिनेटली बिना रिसर्च किए मार्केट पे, बिना खुद यूज़ किए मैं आप तक नहीं पहुंचाता चीज़ों को, और मैं थोड़ा अभी इस चीज़ को एनालाइज कर रहा हूँ, चेक कर रहा हूँ, और डेफिनेटली आने वाले टाइम में आने वाले टाइम में आपके लिए डेफिनेटली लेके आने वाला हूँ बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन जो डेफिनेटली प्रॉफिट के सिग्नल आपको यहाँ से आपको प्रॉफिट के ही सिग्नल उस एप्लीकेशन से मिलेंगे। तो ऐसी एप्लीकेशन बहुत ही जल्द लेके आने वाला हूँ आप ही लोगों के लिए। देखिए यहाँ पे अब मेरा लॉस है वो कम होने लग गया है, ट्वेंटी से हो गया है टेन, और एक टाइम आएगा कि टेन से लेके मैं टू हंड्रेड डॉलर के प्रॉफिट पे भी जाऊँगा। मतलब चीज़ें चेंज होगी तो आपको मज़ा आने लगेगा यहाँ से बिड करने में, ट्रेड करने में, और जब अर्न होगा तो डेफिनेटली सबको मज़ा आता है। ठीक है, आप बता देता हूँ वीडियो लाइक कर देना अगर पसंद आई हो तो, क्योंकि आपकी कॉल है, आप, आप लाइक कर देना, नहीं पसंद आई तो डेफिनेटली आपकी कॉल है। और उम्मीद करता हूँ एम टी फोर यानी मेटा ट्रेडर फोर से जो चीज़ें हैं ज़रूर सीखने को मिली होंगी कि किस तरीके से बिड कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं। आने वाली टाइम में अगर आपको कोई भी क्वेरी इससे रिगार्डिंग रहती है तो आप जा सकते हैं कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कोई भी क्वेरी, जा सकते हैं मेरे सोशल अकाउंट्स में फॉलो कर सकते हैं और वहाँ भी आप पूछ सकते हैं किसी भी प्रकार की क्वेरी अगर आपको है तो। बाकी मुलाकात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छी सी एप्लीकेशंस के साथ, अच्छी सी ट्रिक्स के साथ, एक और ट्रेडिंग नई स्ट्रेटजीज़ के साथ।